तो जी हाँ प्यारे बच्चों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आज के इस वीडियो पर। यहाँ पर मैं खंड आ का कक्षा छह का यहाँ पे विषय गणित का आपका प्रतिभा पर मूल्यांकन वर्कशीट का पूरा का पूरा सोल्यूशन आपका खंड आ और खंडवा एक ही वीडियो पर लेके आ चुका हूं। कोई माइक का लाल आपको जो है 50 में से 50 नंबर आपको पाने के लिए नहीं रोक सकता है। देखो आपका यहाँ पे दो खंड में आपका पहला खंड आपका 16 क्वेश्चन उसमें है, आपके 30 नंबर का क्वेश्चन, ये खंड आ वाला आपका 30 नंबर का पेपर होगा, और एक आपका जो मैं इसके बाद कराने वाला हूं उसका आपका खंड वा का वहां पे आपका 20 नंबर का होने वाला है। ठीक है, तो चलो यहाँ पे फटाफट हर क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। तो देखो यहाँ पे आपको करना स्टार्ट करना है। तो देखो यहाँ पे गणित का आपका ये है पहला क्वेश्चन लिखा है, इसमें क्या लिखा है, एक घनाकार डिब्बे में सतह कितनी होती है। तो जब आप घनाकार आपको डिब्बे की बात करेंगे तो डिब्बा आपका ऐसे बनता है, कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा। ठीक है, तो ऐसा बनेगा मतलब इसके कितने होंगे सतह, तो इसके सतह आपका यहाँ पे एक, नीचे आपका यहाँ पे दो हो जाएगा, और ये तीसरा, चौथा, ये पांचवा और उसके पीछे छठा, यानी कि छह यहाँ पे सतह होंगे। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा है, देखिए यहाँ पे लिखा है एक विद्यालय के 405 बच्चे कैंप में गए, हर तंबू में पांच बच्चे को ठहरा गया है, तो कुल तंबुओं की जरूरत कितनी होगी। देखो 405 आपके टोटल बच्चे हैं और पांच बच्चे एक तंबू में, तो कितने यहाँ पे बताया गया कुल तंबू की जरूरत पड़ेगी, तो पांच का भाग देंगे, पांच अट्ठे चालीस और पांच एक कम पांच। ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंपल सा आपका यहाँ पे आंसर जो है इक्यासी आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब चलो यहाँ पे आपको क्या करेंगे, इस आंसर को आपको यहाँ पे उत्तर पे लिख देना है और इसका भी आपको इक्यासी आपको यहाँ पे उत्तर में आपको लिख देना है। बस सिंपल सा कुछ नहीं करना है, पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे। और यहाँ पे देखो इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड आता है, यहाँ पे क्या लिखा है, छायांकित भाग का आपको दशमलव में मान बताना है। तो कैसे बताएंगे आप, देखिए एक दो तीन चार पांच, टोटल कितना है, टोटल पांच है, समझना कैसे करना है। ठीक है, टोटल आपके यहाँ पे पांच है, है ना, और बात कर रहा है कितना, एक भाग काला है तो मतलब एक में आपका पांच का भाग देना है, तो दे दीजिए पांच का, यहाँ पे करेंगे तो भाग ना पहुंच के लब्धे शून्य, दस हो जाएगा, पांच दूनी दस, कितना होगा, पांच दूनी दस, और यहाँ पे जीरो आप इधर लगा देंगे तो आपका यहाँ पे जीरो पॉइंट आपका ट्वेंटी, यहाँ पे जीरो दशमलव बीस आपका आंसर आएगा। यहाँ पे आपको लिख देना है। इसके बाद आपका चौथा क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है, तीन बटे पांच का तुल्य भिन्न क्या है। तो तुल्य भिन्न मतलब होता है जैसे तीन बटा पांच मैंने लिख दिया, अब यदि मैं ऊपर भी दो का गुणा कर दूं और नीचे भी दो का गुणा कर दूं तो तीन दूनी छह और पांच दूनी दस, सिंपल सी बात है, छह बटा दस किसमें है आंसर, पहले वाला आपका आंसर हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि लगातार यहाँ पे हम आपके आंसर प्रोवाइड करा रहे हैं। और यहाँ पे देखो यहाँ का वर्कशीट का आंसर है, निम्न क्रम में आपको अगली संख्या बताना है। तो सौ से कितना बढ़ा है, दो सौ बढ़ा, दो सौ बढ़ा तो तीन सौ हो गया, तीन सौ में से दो सौ बढ़ा पांच सौ, तो पांच सौ में दो सौ बढ़ेगा कितना हो जाएगा, यहाँ पे पांच सौ में दो सौ बढ़ जाएगा तो आपका यहाँ पे सात सौ आंसर आ जाएगा। सिंपल सा आंसर आपको लिख देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए कौन सा है, छठा। यदि एक ड्रम में नौ बाल्टियां पानी भर जाता है तो 108 बाल्टी पानी कितने ड्रम में भरेगा? सिंपल सा बात है भाई, 108 यहाँ पे कितना है आपका बाल्टी है, तो आपका नौ बाल्टी में एक ड्रम भरता है तो नौ का भाग दे दीजिए, ठीक है, नौ एक कम नौ हो जाएगा और एक नौ दूनी अठारह, यानी कि आपका यहाँ पे बारह बाल्टी आपका लग जाएगा। सिंपल सा है, ठीक है, कितना बारह आपको आंसर करना है। सातवां क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, घड़ी में तीन बजे की स्थिति उसके दोनों सुइयां घंटा और मिनट के बीच बनने वाला कोण क्या होगा? तो जब आप तीन बजाएंगे इसमें तो आप सिंपल सा समझ सकते हैं कि तीन का कांटा आपका यहाँ पे होता है, ये आपका तीन, और यहाँ पे आइए देखिए आप कैसा ही ये आपका होता है समकोण का, तो आपका 90 डिग्री समकोण होता है, यानी आपका आंसर डी हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, निम्न में से कौन सी संख्या 5055 है? तो 5055 यही तो होगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, 5055। सिंपल सा आपको यहाँ पे आंसर करना है। इसके बाद आपका कौन सा क्वेश्चन आता है, नौ नंबर, रहीम के पास आठ नौ छह सात चार संख्या कार्ड है, ठीक है, तो इन सभी कार्डों का उपयोग करते हुए चार अंकों का कौन सी सबसे बड़ी सी बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या बना सकता है? तो देखिए यहाँ पे बड़ी संख्या की बात करेंगे तो नौ पहले आएगा, सबसे बड़ा है ना, और इससे छोटा कौन है आपका आठ है, और इससे छोटा आपका सात है, और सबसे छोटा आपका छह। देखिए बन गया बड़ी संख्या। और छोटी संख्या लिखना है तो चार अंकों में सबसे छोटी वाली पहले लिखोगे आप छह, इसका उल्टा कर दो छह सात आठ नौ, ठीक है, आंसर आ गया। अब यहाँ पे चलो आपका अगला आता है क्वेश्चन नंबर दसवां। क्या क्वेश्चन लिखा है, एक फुटबॉल स्टेडियम में तिरासी सौ लोगों को बैठने की क्षमता है, परंतु चौथी सीट पर लोगों को बैठाने के लिए निर्देश प्राप्त हुए हैं। इस निर्देश के अनुसार अब कितने लोगों को स्टेडियम में बिठाया जा सकता है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो टोटल आपके तिरासी सौ यहाँ पे सीट है और बोल रहा है कि हर चौथी सीट में ही बैठाना है, बीच में आपको तीन खाली रखना है। तो सिंपल सा है ना, चौथी सीट मतलब यहाँ पे तिरासी सौ में चार का भाग दो, कितना आएगा दो हजार पचहत्तर, मतलब कि यहाँ पे आपको मात्र दो हजार पचहत्तर लोगों को ही बैठाया जा सकता है। आपको आंसर कर देना है। इसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, यदि किसी एक बगीचे में कुल दो सौ पेड़ है और इनमें से तीन बटे पांच भाग आम के हैं तो दूसरे पेड़ कौन होंगे? तो देखिए बगीचे में कुल कुल पेड़ कितने हैं, बीस दो सौ है, तो दो सौ में मतलब आप आम के पेड़ कितने हैं, तीन बटे पांच, मतलब कि दो सौ में से देखिए तीन बटे पांच, पांच का भाग दीजिए इसमें तो पांच चौको बीस यानी चालीस, चालीस तिहाई बारह, तो एक सौ बीस पेड़ आपके आम के हैं, तो शेष पेड़ दूसरे के किसके बचेंगे, दो सौ में एक सौ बीस घटा दो, अस्सी अन्य पेड़ आ जाएंगे। इसी प्रकार से आंसर लिख दो, कोई आपका एक नंबर काट देगा ना तो यहाँ पे कमेंट करने आ जाइएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर बारहवां, एक पोस्टर को सचिन ने दीवार पर चिपकाया है, पोस्टर की लंबाई बारह मीटर चौड़ाई दस मीटर है, तो पोस्टर के कितने क्षेत्र को घेरा गया है? तो पोस्टर की लंबाई देखिए बारह मीटर, चौड़ाई दस मीटर और क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, तो बारह का गुणा दस करिए, बारह धाम एक सौ बीस, आपका यहाँ पे वर्ग मीटर या फिर मीटर स्क्वायर कर दीजिए, आंसर आ गया। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर तेरहवां क्या लिखा है, एक वर्ग का परिमाप सोलह सेंटीमीटर है और प्रत्येक भुजा की लंबाई चार सेंटीमीटर जब बढ़ा दिया जाए, क्या किया जाए, बढ़ा दिया जाए तो उसका परिमाप क्या होगा? तो देखिए परिमाप आपका 16 सेंटीमीटर लिखा हुआ है, इसकी भुजा निकालोगे तो फोर एक्स बराबर सिक्सटीन, तो आपका एक्स मान कितने, सोलह में चार का भाग दो आपका चार आ जाएगा, यहाँ पे आ गया ना। अब देखिए भुजा की लंबाई चार मीटर बढ़ा दिया गया है, तो देखो चार था पहले तो चार में से चार और जुड़ जाएंगे, मतलब आठ सेंटीमीटर। इसका परिमाप निकालोगे तो परिमाप बराबर फोर एक्स होता है, तो चार में यहाँ पे आठ का मल्टीप्लाई करेंगे, बत्तीस सेंटीमीटर आंसर आ गया। इसके बाद आपका यहाँ पे चौदहवां चौदहवां क्वेश्चन आता है, ककड़ी और गाजर का प्रति किलोग्राम मूल्य दिया गया है। देखो कितना लिया उसने, गाजर कितने लिए आपको समझ लेना है। ककड़ी का मूल्य सोलह रुपए प्रति किलो है और गाजर बाईस रुपए प्रति किलो। अब यहाँ पे लिया कितना, यहाँ पे इसी में मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ, ठीक है। तीन सही दो यानी दो तीन छह, सात बटे दो, कितना सात बटे दो। यहाँ पे इसने क्या लिया, इतना केजी आपका यहाँ पे लिया उसने ककड़ी लिया, और यहाँ पे देखें तो दो दूनी चार एक पांच, पांच बटे दो किलो यहाँ पे क्या लिया उसने, गाजर लिया। अब पूछा है कि भाई कितने लिया, तो सिंपल सा कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पे सात बटे दो में गुणा यहाँ पे सोलह कर दीजिए, दो अट्ठे सोलह, सात अट्ठे छप्पन रुपए, और इसका आप मतलब छप्पन रुपए ककड़ी लिया, और बाईस में गुणा कर दीजिए पांच बटे दो, तो पांच बटे दो तो दो ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह पच्चीस पचपन, तो यहाँ पे पचपन रुपए, यानी कि आपका यहाँ पे गाजर का मूल्य क्या होगा, पचपन रुपए होगा। आपका सिंपल कर देना है, और यदि आप लगाना चाहते हैं तो आपको इस प्रकार से लगा देना है। देखो यहाँ पे मैंने पूरा यहाँ पे आंसर ही आपको लगाकर दिखा दिया है। इसके बाद आपका पंद्रहवां क्वेश्चन आता है, अनिल ने मकान बनाने के लिए कर्ज लिया, उसे दो साल तक हर महीने बाईस सौ रुपए देने पड़ते थे। कितने रुपए, बाईस सौ रुपए। तो दो साल बाद कितना लौटाएगा, तो प्रति माह जमा राशि बाईस सौ। देखिए अब दो साल उसने दिया है, दो साल में कितने माह होते हैं, एक साल में बारह माह, तो दो साल में यहाँ पे चौबीस माह हो जाएंगे, और चौबीस का गुणा कर दोगे बाईस सौ में चौबीस का गुणा, तो बावन हजार आठ सौ रुपए यहाँ पे आ जाएंगे। मतलब दो वर्ष में उसे कितने रुपए लौटाने पड़ेंगे, बावन हजार दो आठ सौ रुपए। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे लास्ट आता है, क्या आता है आपका, एक दुकानदार के पास तैंतीस सौ पैंतालीस किलोग्राम प्याज है। कितना है, तैंतीस सौ पैंतालीस किलोग्राम आपका प्याज है, उसे बीस बोरे में बराबर भरना है। कैसे, बीस बोरे में जब बराबर भरोगे ना तो क्या करना पड़ेगा आपको, बीस का भाग देना पड़ेगा। भाग दोगे, देखो तैंतीस सौ पैंतालीस में भाग दोगे तो आपका एक बोरे का वजन यहाँ पे निकल कर आएगा कितना, एक सौ सड़सठ केजी ये निकल के आया। और देखो यहाँ पे पांच आपका शेषफल यहाँ पे बचा हुआ है। देखो जब हमने भाग किया मैंने तो पांच केजी बचा हुआ है ना, तो मतलब पांच केजी फिर भी आपका शेष रह जाएगा, लेकिन एक सौ सड़सठ बोरी में प्याज आएगा और तथा पांच केजी शेष बच जाएगा। यहाँ पे आपका खंड आ का पेपर यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब चलिए चलते हैं, आपको यहाँ पे दिखाते हैं हम खंड बा का आंसर आपका यहाँ पे कक्षा छह के गणित का
आपका स्टार्ट होगा। क्या क्वेश्चन दिया है यहाँ पे, क्वेश्चन लिखा है विद्यार्थी इंच सेट व स्केल की सहायता से वस्तुओं की लंबाई की जानकारी आपको सारणी में आपको लिखना है। तो वस्तुओं के नाम जैसे अपने पुस्तक का आप नाप के लिखोगे, आपका अनुमानित मान यहाँ पे दस सेंटीमीटर लिखना है, और पेन का आप लिख देंगे यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर, बल्ला का आपका पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है।
ट्रे का आपका यहाँ पे 11 सेंटीमीटर, फ्रिज का आपका यहाँ पे 36 सेंटीमीटर, वॉशिंग मशीन का आपका 30 सेंटीमीटर आपको ये लिखना है। इसके बाद आपका यहाँ पे अलमारी का आपको यहाँ पे 40 सेंटीमीटर कर देना है, ठीक है। आपका इसके बाद आपका मिक्सी का यहाँ पे 12 सेंटीमीटर ये कर दो, और आपका यहाँ पे बर्तन का और ट्रे का 18 सेंटीमीटर, डिब्बा का यहाँ पे 11 सेंटीमीटर आपको ये करना है। और यहाँ पे देखिए इसके बाद एक मीटर से छोटी वस्तु का आपको उसकी लंबाई लिखना है, जैसे कलम, कलम का एक मीटर हो जाएगा, चाक का एक मीटर और पेंसिल और कटर का एक मीटर से कम हो जाएगा, ठीक है। और इसके साथ यहाँ पे रबर का एक मीटर और चॉकलेट का, ये आंसर कर लो। और इसके बाद ये आपका जो है प्रोजेक्ट वर्क का है, किसका है, प्रोजेक्ट वर्क का आंसर है। तो आपको यहाँ पे कक्षा छः में आपको एक संपूर्ण विषय वाला मिलेगा, ठीक है, उसमें प्रोजेक्ट वर्क लिखा रहेगा। तो एक मीटर से लंबी वस्तुओं के नाम करोगे तो आपको वस्तुओं के नाम पेन देखिए पाँच सेंटीमीटर, पेंसिल का चार सेंटीमीटर, कंपास का छः सेंटीमीटर, पुस्तक का आठ मीटर और डायरी का तीन मीटर, ये आप कर लोगे। इसके बाद आपका यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है कि अब आप बाजार से पाँच खाद्य वस्तुएं का मूल्य पता कीजिए, मूल्य की सहायता से पाँच किलो और दो किलोग्राम, पाँच सौ ग्राम और ढाई सौ ग्राम खरीदने में कितने रुपए लगेंगे आपको बताना है। तो जैसे गेहूं आप बीस किलोग्राम यहाँ पे करोगे, ठीक है, तो बीस किलोग्राम जब आप यहाँ पे खरीदोगे तो आपको यहाँ पे बताना है क्या यहाँ पे आपका प्रति किलोग्राम आपको कितना था, तो आपको इसका रेट बताना है। और यहाँ पे चावल का, इसके बाद शक्कर का, ये सभी आप यहाँ पे लिख लोगे कि आपका यहाँ पे आपका ये आपका भाव दिया है बीस रुपये, चालीस रुपये और यहाँ पे आपको सौ रुपये, ठीक है, ये आप कर लेंगे आंसर। और इसके बाद आपका यहाँ पे ये तो आपका हो ही गया है, कोई दिक्कत नहीं है ना, तो आप यहाँ पे कर लेंगे। इसके बाद आपका यहाँ पे देखो ये आपका दिया गया है कि आपका 250 ग्राम कितने रुपए में गेहूं मिला, पाँच रुपए में, और चावल आपका दस रुपए में, ठीक है, और यहाँ पे शक्कर आपका दस रुपए में, और तुअर यहाँ पे पच्चीस रुपए में, और दाल आपका यहाँ पे तुअर दाल आपका यहाँ पे पच्चीस रुपये में, ठीक है, कर देना है। और इसके बाद 500 ग्राम में आपका दस रुपये, बीस रुपये, बीस रुपये, और यहाँ पे अगर आपका यहाँ पे लिखा है आप दाल का भी यहाँ पे अनुमानित आप यहाँ पे लिख सकते हैं, कुछ भी जो चाहें, जो आपको यहाँ पे दुकान में जाकर पता करते हैं वही रेट आप, आप अपने माता पिता से पूछ लीजिए, वो बता देंगे भाई कितने रुपए किलो है, तो आप अपने से भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप यही देखकर आपको लिखें, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे लिखिए दो किलोग्राम आपके वाले कितने रुपये में, चालीस रुपये में, अस्सी रुपये, और यहाँ पे आपको ये आपको इस प्रकार से आंसर भरना है, कुछ भी आपको करने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे जो है आप गणित का यहाँ पे कंप्लीट होता है वर्क यहाँ पे प्रोजेक्ट कार वाला, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट कार का भी आंसर दे दिया है, साथ में आपको यहाँ पे खंड आ का भी आंसर दे दिया है जो आपका वर्कशीट का होता है। तो चलिए यहाँ पे 30 और 20 नंबर के क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, 50 में 50 आएंगे, पेपर में गर्दा उड़ाओगे। वीडियो को लाइक करके जाओ और चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।